BPSC tre 2.0 में आया हुआ Geography का प्रश्न लेकर उपस्थित हैं, जो आपके आगामी एग्जाम में बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। Geography का सेट मिलेगा, तो इस वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देखिएगा। देखिए सभी जो आंसर मिलेगा वो ऑफिशियल साइट से आंसर मिलेगा और इसी तरह का आगामी जो एग्जाम होने वाला है उसमें आ सकता है, तो आप लोग अपना लेवल ज़रूर चेक कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं हम अपना वीडियो। देखिए पहला क्वेश्चन आप लोग के बीच है कि हमारी आकाशगंगा मंदाकिनी से सर्वाधिक समीप स्थित गैलेक्सी कौन सी है? आकाशगंगा जो है मंदाकिनी से सर्वाधिक समीप गैलेक्सी कौन सी है? देखिए इसका जो उत्तर होगा एंड्रोमेडा। एंड्रोमेडा जो है वो मंदाकिनी से सर्वाधिक नज़दीक गैलेक्सी है। औद्योगिकरण और नगरीकरण जनसांख्यिकी संक्रमण के किस अवस्था का लक्षण है? किस अवस्था का लक्षण है? उत्तर होगा तीसरी अवस्था का लक्षण है। जीवाश्मों के आधार पर मानव उत्पत्ति केंद्र कौन सा है? जीवाश्मों के आधार पर मानव उत्पत्ति केंद्र कौन सा है? देखिए उत्तर हो जाएगा अफ्रीका के रिफ्ट घाटी। जीवाश्मों के आधार पर मानव उत्पत्ति का केंद्र अफ्रीका के रिफ्ट घाटी है। किसने कहा था भूगोल क्षेत्रीय विभिन्नता का अध्ययन करता है? किसने कहा था भूगोल क्षेत्रीय विभिन्नता का अध्ययन करता है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए हॉटसॉर्न। हॉटसॉर्न ने कहा था भूगोल क्षेत्रीय विभिन्नता का अध्ययन करता है। निम्नलिखित में से कौन सी रेखा दो जैविक प्रदेशों को अलग करता है? निम्नलिखित में से कौन सी रेखा दो जैविक प्रदेशों को अलग करता है? देखिए उत्तर हो जाएगा, देखिए वलास जो है वो दो जैविक प्रदेशों को अलग करता है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा भाषाई समूह है? सबसे बड़ा भाषाई समूह कौन सा है? उत्तर होगा इंडो आर्यन। इंडो आर्यन भारत का सबसे बड़ा भाषाई समूह है। क्षेत्रीय योजना संबंधित है। क्षेत्रीय योजना किससे संबंधित है? उत्तर विकास के क्षेत्र और विशिष्ट उपागम से। क्षेत्रीय योजना विकास के क्षेत्र विशिष्ट उपागम से संबंधित है। डियोगो गार्सिया किस द्वीप समूह पर स्थित है? डियोगो गार्सिया जो है वह किस द्वीप समूह पर स्थित है? देखिए ये चौगोस पर द्वीप समूह स्थित है। भारत का सर्वाधिक क्षमता वाला तेल शोधक कारखाना कौन सा है? सर्वाधिक क्षमता वाला तेल शोधक कारखाना कौन है? देखिए ऑप्शन है कोयली, ट्राम्वे, बरौनी, एक से अधिक और कोई नहीं। उत्तर हो जाएगा जो कोयली है, जो कोयली है वो तेल शोधक कारखाना सर्वाधिक क्षमता वाला तेल शोधक कारखाना है।
भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? भारतीय सर्वेक्षण विभाग का स्थापना जो हुआ था वह सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ था। चट्टानों का दाब तथा ताप के कारण कड़ा होना क्या कहलाता है? देखिए ऐसा ही क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिल सकता है। चट्टानों के दाब तथा दाब तथा ताप के कारण कड़ा होना दृढ़ीकरण कहलाता है। देखिए दृढ़ीकरण इस प्रश्न का सही जवाब होगा। एंजिला प्रकाश डालता है, उत्तर होगा एंजिला जो है खर्च प्रतिरूप पर प्रकाश डालता है। डिसोमेट्रिक विधि से क्या मापा जाता है? डिसोमेट्रिक विधि से क्या मापा जाता है? देखिए डिसोमेट्रिक विधि से जनसंख्या घनत्व को मापा जाता है। सभी प्रश्न ऑनलाइनर बताया जा रहा है, तो इस वीडियो को आप लोग शेयर कर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए आगे क्वेश्चन है, अपरदन चक्र की परिकल्पना का प्रतिपादन डेविस किस देश के थे? देखिए अपरदन चक्र के परिकल्पना का प्रतिपादक डेविस किस देश के थे? देखिए ये जो थे वो संयुक्त राज्य अमेरिका के निवासी थे। ब्राजील में सवाना किस प्रकार का घास कहलाती है? ब्राजील में सवाना किस प्रकार की घास कहलाती है? तो देखिए ब्राजील में लिम्पो के नाम से सवाना घास कहलाती है। निम्नलिखित में से किस शहरी समूह के प्रवासी जनसंख्या में हिस्सेदारी सर्वाधिक है? जनसंख्या में हिस्सेदारी जो है सर्वाधिक है। देखिए मुंबई यूए जो है जनसंख्या में हिस्सेदारी सबसे अधिक है। निम्नलिखित में से किस वर्ष में पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित किया गया था? पहला रेडियो कार्यक्रम कब प्रसारित किया गया था? देखिए सभी एग्जामों में ये क्वेश्चन आते रहता है कि पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित कब हुआ था। उत्तर जो हो जाएगा 1923 ईस्वी में, लेकिन कहीं कहीं आपको 27 भी देखने को मिल सकता है। एशिया माइनर के भूमध्य सागरीय तट पर स्थित कौन सा श्रेणी पर्वत है? देखिए एशिया माइनर के भूमध्य सागरीय तट पर स्थित पर्वत श्रेणी कौन सा है? उत्तर टॉरस, टॉरस पर्वत श्रेणी है। पन्ना हीरा खाने कहाँ स्थित है? पन्ना हीरा खाने जो है वो कहाँ स्थित है? उत्तर होगा भांडेर पठार में पन्ना हीरा खाने स्थित है। भारतीय सर्वेक्षण विभाग द्वारा तैयार भूपत्र किस प्रक्षेप पर बने होते हैं? किस प्रक्षेप पर बने होते हैं? उत्तर होगा अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय भूपत्र पर बने होते हैं। भूस्खलन का प्रमुख कारण क्या है? भूस्खलन का प्रमुख कारण क्या है? उत्तर होगा गुरुत्वाकर्षण बल के कारण भूस्खलन होता है।
गेटवे सिटी स्थित होता है। गेटवे सिटी कहाँ स्थित होता है? देखिए उत्तर होगा दो बड़े क्षेत्रों के मध्य प्राथमिक नगर के रूप में गेटवे ऑफ सिटी स्थित होता है। शिरस्य सूचकांक प्रभावित होता है। शिरस्य सूचकांक जो होता है वो प्रभावित होता है। उत्तर होगा जीन से। शिरस्य सूचकांक जीन से प्रभावित होता है। मानव भूगोल का जनक कौन है? देखिए ये हमेशा एग्जाम में T R one, T R two, T R three जितना भी टी आर होगा उस सभी में एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा ही नहीं आएगा। मानव भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? उत्तर होगा रेटजेल को। रेटजेल को मानव भूगोल का जनक कहा जाता है। पर्यावरण नियोजन में एवं पारिस्थितिकी संतुलन की संकल्पना का विकास प्रारंभ हुआ। देखिए इसका जो उत्तर होगा ऑप्शन सी रुको और जाओ नीतिवाद से पर्यावरण नियोजन और पारिस्थितिकी संतुलन का संकल्पना का विकास हुआ। 2011 में विश्व के देशों के बीच मानव विकास सूचकांक के संदर्भ में भारत का निम्नलिखित में से कौन सा स्थान था? भारत का कौन सा स्थान था? उत्तर होगा एक सौ चौंतीसवां स्थान भारत का था। भारतीय रेलवे प्रणाली के कितने जोनों में विभाजित किया गया है? भारतीय रेलवे प्रणाली को कितने जोनों में विभाजित किया गया है? उत्तर होगा सोलह जोनों में विभाजित किया गया है। अकाबा खाड़ी तट पर कौन सा देश स्थित नहीं है? सऊदी अरबिया, जॉर्डन, फिलिस्तीन, एक से अधिक और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए अकाबा खाड़ी के बारे में पूछ रहा है तो ये फिलिस्तीन देश जो है वो स्थित नहीं है। जयपुर भारत के किस स्थलाकृतिक प्रदेश में स्थित है? उत्तर होगा प्रायद्वीपीय पठार के स्थला स्थलाकृति में स्थित है। ग्लोब पर एक डिग्री अंतराल पर खींची गई अक्षांश रेखा कितनी होती है? देखिए ग्लोब पर एक डिग्री के अंतराल पर जैसे देखिए एक सौ उनासी इसका उत्तर हो जाएगा। पर्वत शिखर पर मिलने वाली चट्टानें सतह कहलाती है। पर्वत शिखर पर मिलने वाली चट्टानी सतह क्या कहलाती है? देखिए उत्तर हो जाएगा फेलसेनमीर। फेलसेनमीर कहा जाता है। ग्रीन लेबर वह लेबर है जो, ग्रीन लेबर वह लेबर है जो, तो इसका उत्तर होगा कृषि क्षेत्र में श्रमिक के रूप में कार्य करता है। जनसंख्या घटने से मानव भूमि अनुपात पर क्या असर होता है? जनसंख्या घटने से मानव भूमि अनुपात पर क्या असर होता है? तो देखिए मानव भूमि अनुपात जो होगा वो बढ़ जाएगा। प्राचीन भारतीय भूगोलवेत्ताओं के अनुसार मध्य देशांतर रेखा कहाँ से होकर गुजरती है? मध्य देशांतर रेखा उज्जैन से, देखिए उज्जैन से गुजरती है। पर्यावरण प्रदूषण ने जन्म दिया है। पर्यावरण प्रदूषण ने जन्म दिया है? उत्तर होगा नवनियतिवाद को पर्यावरण प्रदूषण ने जन्म दिया है। निम्नलिखित में से कौन सा शहर नदी तट पर स्थित नहीं है? नदी तट पर स्थित नहीं है। जैसे आगरा, भोपाल, पटना, एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो नदी तट पर जो स्थित नहीं है वो है भोपाल। भोपाल जो है वो नदी तट पर स्थित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा एक भूमि से घिरा बंदरगाह है? भूमि से घिरा बंदरगाह कौन सा है? उत्तर होगा विशाखापट्टनम जो है भूमि से घिरा बंदरगाह है। आर्मीनिया है एक, आर्मीनिया क्या है? तो आर्मीनिया जो है उपयुक्त में से एक से अधिक है। देखिए पर्वतीय घाट देश और बंदरगाह नगर आर्मीनिया जो है वो तीनों हो सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा सागर तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर है? सर्वाधिक ऊंचाई पर कौन है? उत्तर होगा मथुरा जो है सर्वाधिक सागर तल से ऊंचाई पर स्थित है। मानचित्र पर दो बिंदुओं के बीच की दूरी को मापने का उपकरण कौन सा है? देखिए उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बोलियोमीटर को दो बिंदुओं के बीच की दूरी मापने का काम आता है। तापमंडल का दूसरा नाम क्या है? तापमंडल का दूसरा नाम क्या है? उत्तर होगा तापमंडल का दूसरा नाम आयन मंडल है। विश्व में नगरीकरण किस पठार पर अधिक हुआ है? विश्व में नगरीकरण किस पठार पर सर्वाधिक हुआ है? देखिए तटवर्ती पठार पर सबसे अधिक नगरीकरण हुआ है। मत्स्य कृषि सूचक है। मत्स्य कृषि जो है वो सूचक है। उत्तर होगा संभववाद का। मत्स्य कृषि जो है वो संभववाद का सूचक है। सर्वप्रथम किसने वृत्त को 360 डिग्री में विभाजित किया? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सर्वप्रथम किसने वृत्त को 360 डिग्री में विभाजित किया था? उत्तर होगा हिप्पार्कस ने 360 डिग्री विभाजित किया था। सौर तंत्र किस प्रकार का तंत्र है? सौर तंत्र जो है वो किस प्रकार का तंत्र है? उत्तर होगा बंद तंत्र है। सौर तंत्र बंद तंत्र है। निम्नलिखित में से शहरों के समूह को उनके आकार के क्रम में एक दो तीन चार रैंक में व्यवस्थित किया गया है। तो देखिए उत्तर हो जाएगा, उत्तर आप लोग याद कर लीजिएगा, ग्रेटर मुंबई, कोलकाता, दिल्ली और चेन्नई। इसको आप लोग को यह ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब होगा।
धक्का और खिंचाव के कारण जिम्मेदार है। धक्का और खिंचाव के कारण जिम्मेदार है। उत्तर होगा प्रवासन के लिए जिम्मेदार है। तेहरान किस पर्वत पर स्थित है? तेहरान जो है वो किस पर्वत पर स्थित है? उत्तर होगा एल्बुर्ज पर्वत पर स्थित है। सोन, नर्मदा और महानदी की उत्पत्ति स्थल अमरकंटक कहाँ स्थित है? देखिए अमरकंटक कहाँ स्थित है। पहले क्वेश्चन पूछता था कि अमरकंटक से कौन कौन निकलता है, लेकिन उल्टा पूछ दिया। सोन, नर्मदा और महानदी की उत्पत्ति अमरकंटक कहाँ स्थित है? बहुत ही शोचनीय प्रश्न है। उत्तर हो जाएगा मैकाल श्रेणी से। किस प्रदेश में स्थलाकृतिक मानचित्र की चुंबकीय गति सर्वाधिक होगी? देखिए चुंबकीय गति सर्वाधिक होगी वो होगा मेघालय में, क्योंकि यहाँ पर वर्षा बहुत ज़्यादा होती है। भूमि उपजाऊ होती है। किसे भूमि उपजाऊ होती है? देखिए जो पंक वर्षा होती है उससे भूमि उपजाऊ होती है। क्रिस्टोलर ने अपनी केंद्रीय स्थल सिद्धांत में निम्नलिखित में से किसके वरीयता नहीं दी है? क्रिस्टोलर ने अपनी केंद्रीय स्थल सिद्धांत में निम्नलिखित में से किसको वरीयता नहीं दी है? उत्तर हो जाएगा केंद्र के बीच की दूरी को वरीयता नहीं दी है। टेहरी बांध परियोजना का विवादित संबंध है। टेहरी बांध परियोजना का विवाद संबंधित है। उत्तर होगा नियतिवादी विचार से टेहरी बांध परियोजना संबंधित है। कौन भूगोलवेत्ता इतिहास के जनक माना जाता है? इतिहास के जनक कौन भूगोलवेत्ता को माना जाता है? उत्तर होगा हेरोडोटस को इतिहास का जनक माना जाता है। लैंड सॉफ्ट विचारधारा किस स्कूल से संबंधित है? लैंड सॉफ्ट विचारधारा किस स्कूल से संबंधित है? उत्तर होगा लैंड सॉफ्ट धारा जो है वो जर्मन स्कूल से संबंधित है। निम्नलिखित में से किस वातावरण में बिखरी हुई ग्रामीण बस्तियों की उपस्थिति की उम्मीद की जा सकती है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए उत्तर पूर्वी के जंगल और पहाड़ियों में। निम्नलिखित में से कौन सा नदी अत्यधिक प्रदूषित है? कौन सा नदी जो है वो अत्यधिक प्रदूषित है? उत्तर होगा दिल्ली में यमुना नदी जो है वो अत्यधिक प्रदूषित है। किस नहर द्वारा समुद्री मार्ग की लंबाई कम नहीं होता है? किस नहर द्वारा समुद्री मार्ग की लंबाई कम नहीं होती? उत्तर होगा सू नदी की लंबाई कम नहीं होती। बिहार के किस जिले में मक्का का उत्पादन सर्वाधिक होता है? देखिए ये क्वेश्चन हमने कई बार सेट में डाला है। बिहार के किस जिले में मक्का का उत्पादन सर्वाधिक होता है? उत्तर होगा मुजफ्फरपुर। मुजफ्फरपुर में मक्का सर्वाधिक होता है। निम्नलिखित में से कौन सा महासागरीय नितल ऊंचा वक्ष का प्रदर्शित करता है? ऊंचा वक्ष का प्रदर्शित करता है। उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी सिलेनोग्राफ। सिलेनोग्राफ नितल ऊंचा वक्ष को प्रदर्शित करता है। विश्व की सर्वाधिक लंबी तट रेखा वाला देश कौन है? सर्वाधिक तट रेखा वाला देश कौन है? उत्तर होगा कनाडा। कनाडा जो है सर्वाधिक तट लंबी तट रेखा वाला देश है। उद्योगों तथा व्यक्तियों का नगर नगर से बाहर तरफ प्रवेश कहलाता है। उद्योगों तथा व्यक्तियों का नगर से बाहर की तरफ प्रवेश कहलाता है। उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रतिनगरीकरण। मलेशिया का वनस्पति विहीन उत्खात भूमि क्या कहलाती है? देखिए मलेशिया का वनस्पति विहीन भूमि को क्या कहा जाता है? उत्तर होगा पडांग। पडांग कहा जाता है। फोनीशियन संबंधित है। फोनीशियन संबंधित है। उत्तर होगा टर्की से। फोनीशियन जो है वो टर्की से संबंधित है। डाक बंगलों का मध्य का औसत अंतराल होता है। डाक बंगलों का मध्य का औसत अंतराल होता है। उत्तर होगा 25 किलोमीटर। डाक बंगलों का मध्य का औसत अंतराल 25 किलोमीटर होता है। निम्नलिखित में से कौन सा आंकड़ा भारत में कुल वार्षिक वर्षा को घन किलोमीटर में सही ढंग से दर्शाता है? उत्तर होगा ऑप्शन सी 4000 किलोमीटर दर्शाता है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग जल प्रदूषण के कारण होता है? कौन सा रोग जो है वो जल प्रदूषण के कारण होता है? ऑप्शन है, देखिए उत्तर हो जाएगा डायरिया जो है वो जल प्रदूषण के कारण फैलता है। फारस खाड़ी तट पर स्थित बंदरगाह नगर दुबई किस देश में है? दुबई जो है वो किस देश में है? तो दुबई जो है संयुक्त अरब अमीरात, जिसको यूएई भी कहा जाता है, वो दुबई स्थित है। बिहार के किस जिले में गेहूं का उत्पादन सर्वाधिक होता है? गेहूं का उत्पादन सर्वाधिक होता है वो है रोहतास जिला। एक अनुपात पचास हजार प्रदर्शक भिन्न वाले मानचित्र का अक्षांशीय तथा देशांतरीय विस्तार क्या होता है? देखिए ऐसा सवाल आप लोग को एग्जाम में आ सकता है। उत्तर होगा पंद्रह मिनट गुने पंद्रह मिनट। धारा निम्नलिखित में से किसको पर धारा निम्नलिखित में से किसको प्रभावित नहीं करता है? धारा किसको प्रभावित नहीं करता है? देखिए उत्तर होगा चंद्रमा के आकर्षित शक्ति को धारा प्रभावित नहीं करता है। इंडोनेशिया का स्थानांतरणशील कृषि कहलाती है। इंडोनेशिया की स्थानांतरणशील कृषि क्या कहलाती है? उत्तर होगा लदांग। लदांग कहलाती है। विश्व में सर्वाधिक चरवाहे कहाँ स्थित है? विश्व में सर्वाधिक चरवाहे स्थित कहाँ है? उत्तर होगा दक्षिण अमेरिका में सर्वाधिक चरवाहे का स्थल स्थित है। डिफ्यूजन ऑफ इनोवेशन विचार के प्रतिपादक कौन थे? डिफ्यूजन ऑफ इनोवेशन विचार के प्रतिपादक कौन है? उत्तर होगा ट्री हेगरस्ट्रैंड। किसी भू उपयोग का जनरेटर होता है। किसी भू उपयोग का जनरेटर होता है। उत्तर होगा औद्योगिक इकाई। भू उपयोग का जनरेटर औद्योगिक इकाई होता है। भारत में स्थापित होने वाला सबसे पहले आयरन एंड स्टील कंपनी कौन थी? आयरन एंड स्टील कंपनी कौन थी? उत्तर होगा टिस्को। टिस्को सर्वाधिक सबसे पहले स्थापित होने वाला कंपनी थी। निम्नलिखित में से किस देश की चीन के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है? देखिए म्यांमार, थाईलैंड, लाओस, एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये थाईलैंड जो है वो चीन के साथ सीमा नहीं बनाती है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिंद चीन के तीनों देश से होकर गुजरती है? हिंद चीन के तीनों देश से होकर गुजरती है। उत्तर होगा इरावदी नदी जो है वो हिंद चीन के तीनों देशों से होकर गुजरती है। कोसी मैदान का समुद्र तल की औसत ऊंचाई कितना है? कोसी मैदान का समुद्र तल की औसत ऊंचाई कितना है? उत्तर होगा तीस मीटर। तीस मीटर औसत ऊंचाई है। निम्नलिखित में से कौन सा मानचित्र का निम्नलिखित में से कौन सा मानचित्र का स्केच का अंतर नहीं है? मानचित्र का स्केच का अंतर नहीं है। देखिए स्थल रूपों का प्रदर्शन जो है वो मानचित्र स्केच का अंतर नहीं है। तो इस वीडियो को इसी तरह लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।